Welcome friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Job Alert में एक नई भर्ती के साथ। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमने कुछ दिन पहले बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का एक वीडियो डाला था जिसमें 207 वैकेंसी रखी गई थी। तो फ्रेंड्स, उसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं कि आज मैंने उसका वीडियो डाला है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने बीएसएफ के ऑन ऑफलाइन फॉर्म को किस तरह से फिलअप करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं APPLICATION FOM का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से अपने फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और उसके लिए भर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं कैंडिडेट से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो अंत तक देखें ताकि आपको पता लग सके कि आपके अपने फॉर्म को किस तरह से फिलअप करना है और आप उसमें कोई गलती न करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इनकी W W dot B S F dot nic website है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स हम क्लोजिंग डेट की। तो जो कैंडिडेट इसकी ओपनिंग डेट थी वो 26 जून थी और जो क्लोजिंग डेट होगी वो 23 जून 2018 होगी, यानी कि 30-31 दिन का समय मिला हुआ है आपको। उसके बीच में आप अपने फॉर्म को फिलअप कर कर वहाँ पर दिए गए पते पर सेंड कर सकते हैं, जो कि मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ आपको कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसीज रखी गई थी। तो फ्रेंड्स, जो व्हीकल मैकेनिक के लिए जनरल में 37 पोस्ट, एससी में 10 और एसटी में 3, ओबीसी में कोई पोस्ट नहीं थी, टोटल पोस्ट 50 थी। तो उसके बारे में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी ट्रेड से संबंधित कितनी पोस्ट इस भर्ती में रखी गई है। अब बात करते हैं इसके पे स्केल के बारे में। तो लेवल 3 के हिसाब से जो आपकी सैलरी होगी स्टार्टिंग वो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये होगी और जो लास्ट होंगी वो आपकी उनहत्तर हज़ार सौ रुपये आपके इसमें पे स्केल होगा। थोड़ा सा आपको मैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बता देता हूँ। जो कांस्टेबल टेक्निकल ग्रुप सी की पोस्ट होगी उसमें मैट्रिकुलेशन 10वीं क्लास पास होनी चाहिए और आपके पास जो है आईटीआई का डिप्लोमा होना चाहिए किसी भी बोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा, या फिर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए, या फिर आपके पास रिलेवेंट ट्रेड यानी कि जिस ट्रेड में वैकेंसी आई हुई है उसका 3 इयर्स वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, यानी कि उसका कोई डिप्लोमा आपके पास 3 इयर्स का होना चाहिए। बात करते हैं थोड़ा सा एज लिमिट के बारे में। तो टेक्निकल के लिए जो बिटवीन होनी चाहिए एज आपकी 18 से 25 वर्ष के बीच होनी चाहिए। अब बात करते हैं रिलैक्सेशन ऑफ एज अंडर, तो यानी कि जो एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है फ्रेंड्स वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एससी कास्ट के लिए होगा वो 5 वर्ष के लिए होगा एससी एसटी के लिए, और अदर बैकवर्ड ओबीसी के लिए 3 वर्ष का रखा गया है। Ex serviceman, ex serviceman OBC, SC ST के लिए सभी के लिए यहाँ पर रखा गया है। आप धीरे धीरे एक एक करके आराम आराम से इसे देख सकते हैं, लेकिन फॉर्म भरने में कोई भी गलती न करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। अब मैं आपको इसके फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में बताता हूँ। फॉर मेल कैंडिडेट के लिए कैंडिडेट की जो हाइट है वो 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और चेस्ट जो है वो 75 सेंटीमीटर और 80 सेंटीमीटर आफ्टर आपका एक्सपेंशन किया आपके जो चेस्ट का फुलाव है वो पाँच सेंटीमीटर का होना चाहिए। बात करते हैं वेट के बारे में, तो corresponding height as per limited, यानी कि आपकी हाइट के हिसाब से जितना वेट होना चाहिए फिजिकली तौर पर उतना वेट आपका होना चाहिए, यानी कि यही कोई पचास और पचपन के बीच में आपका वेट होना चाहिए। नोट में थोड़ा सा मैं आपको बता, जो मिनिमम हाइट कैंडिडेट की होगी वो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और आपके और एज़ पर रूल के हिसाब से इसमें आपकी हाइट चलेगी और आपकी चेस्ट भी। फीमेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट होनी चाहिए फ्रेंड्स, वो हाइट आपकी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए और जम्मू कश्मीर आदि स्टेट के लिए जहाँ पर जिसमें अलग से है उसमें एक सौ पचपन, एक सौ पचास सेंटीमीटर भी होगी। चेस्ट नॉट एप्लीकेबल, यानी कि उसमें कोई एप्लीकेबल नहीं है, आप कैसे भी कर सकते हैं। और वेट तो आपका एज़ पर रूल हाइट के हिसाब से ही होगा। जो मेडिकल स्टैंडर्ड होगा आपका, तो वो बेटर, जो आपकी बेटर आइज होगी वो एन सिक्स होनी चाहिए और जो वर्सेज आई होगी वो नाइन एन होनी चाहिए, यानी कि छः बाई छः आपकी जो है इसमें आपकी आई साइड होनी चाहिए। फ्रेंड्स, बात करते हैं इसके अब हम सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो फर्स्ट प्राइज जो एग्जामिनेशन आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा वो सौ मार्क्स होगा O M R O M R base answer sheet के द्वारा। तो उसमें जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपको मिलेंगे मल्टीपल चॉइस के हिसाब से, जिसमें आपको टू आवर्स यानी कि एक सौ बीस मिनट में आपको सौ क्वेश्चन करने पड़ेंगे। एक बात आपको और बता दूं, जो आपका बेस रिटन एग्जामिनेशन होगा वो केवल और केवल आईटीआई बेस पर होगा। अब मैं बात करता हूँ फिजिकली मेजरमेंट के बारे में। तो जो आपकी रनिंग होगी वो 3.2 किलोमीटर्स इन 17 मिनट, यानी कि 17 मिनट में जो मेल को है वो 3.2 किलोमीटर्स की जो रेस है वो करनी पड़ेगी और फीमेल को 1.6 यानी कि सोलह सौ सोलह सौ मीटर की जो रेस होगी वो 9 मिनट में करनी पड़ेगी। कोई ज़्यादा हार्ड फिजिकल भी नहीं रखा गया है। जो पर्सनल नॉलेज या ट्रेड टेस्ट होगा आपके, जो मैं आपको अभी ऊपर बताया है कि जो आपकी जो नॉलेज या ट्रेड टेस्ट होगा वो कम्प्लीटली आपके आईटीआई बेस पर लिया जाएगा। जो मेडिकल प्रोफेशन है, जैसे कि आर्मीज़ में मेडिकल प्रोफेशन होता है, उसी के हिसाब से आपका मेडिकल प्रोफेशन इसमें लिया जाएगा। फ्रेंड्स, बात करते हैं मोड ऑफ पेमेंट के बारे में। तो जो मेल कैंडिडेट होंगे जनरल और ओबीसी के, उनके लिए सौ रुपये फीस रखी गई है और इसको आप दो तरह से अदा कर सकते हो। एक पोस्टल ऑर्डर के द्वारा, जो कि आपको किसी भी डाकखाने से मिल जाएगा, और दूसरा बैंक ड्राफ्ट के द्वारा, जो कि आपको बैंक में बनवाना पड़ेगा। इसके बारे में जो डिटेल्स होगी वो मैं आपको नीचे बताऊंगा। फ्रेंड्स, बात करते हैं how to apply की, यानी कि जो भी मैंने ऊपर बताया था आपको फ़ीस जमा करने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसमें सेंटर, जो सेंटर कोड है और सेंटर के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। मेरे ख्याल से यहाँ पर ग्यारह ग्यारह सेंटर आपको मिले हुए हैं, यानी कि इन ग्यारह सेंटरों में आप अपने फॉर्म को कहीं पर भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, The whom application be sent, यानी कि जहाँ पर आपको अपने फॉर्म को सेंड करना पड़ेगा। यानी कि जैसे ही आप अपने फॉर्म को भरते हैं और आपको उसे सेंड कहाँ पर करना है। अगर आप जम्मू का सेंटर डालते हैं तो फॉर्म पहले अपना टू लिखेंगे, यानी कि टू वाले में अपना लिखेंगे, जैसे आपका अपना एड्रेस होगा। और जहाँ पर आपको भेजना है, जैसे मान लो आपको जम्मू भेजना है तो इंस्पेक्टर जनरल यहाँ पर यानी कि जम्मू का जो एड्रेस है वो फिल करना पड़ेगा। अगर आप जालंधर भेजना चाहते हैं तो जालंधर का, और जोधपुर का भेजना चाहते हैं तो जोधपुर का एड्रेस आपको सेंड करना उसमें लिखना पड़ेगा। अब बात करते हैं डिमांड ड्राफ्ट के बारे में और पोस्टल ऑर्डर के बारे में। अगर आप पोस्टल ऑर्डर के द्वारा अपने फ़ीस को जमा करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी किसी डाकखाने में जाए और वहाँ पर जाकर आप सौ रुपये का पोस्टल ऑर्डर ख़रीदें, उसमें अपना एड्रेस भरें और जहाँ पर आपको जिसके लिए फ़ीस को देना है उनका एड्रेस, जैसे कि आपको अगर जम्मू का देना है तो I G B S F Jammu S B I Jammu code इतना नंबर आपको यहाँ पर जीरो सिक्स सेवन एट ये है पर लिखा हुआ है, इसको भरना पड़ेगा। अगर आप जालंधर के लिए है तो जालंधर। और मान लो अगर आप बैंक ड्राफ्ट से चाहते हैं, जो कि बैंक ड्राफ्ट से थोड़ा ईजी है, तो आप किसी नज़दीकी बैंक में जाओ, उनको कहो, उनको बोलो कि आपको अपना बैंक ड्राफ्ट सौ रुपये का बनवाना है, आपसे एक सौ पैंतीस या एक सौ चालीस रुपये लिया जाएगा, जो कि अदर बैंक चार्ज होगा। और वो आपसे कहेंगे कि आपको किसके लिए बनवाना है, तो आप जिस सेंटर को भरना चाहते हैं उसका एड्रेस उनको बता देंगे और उसके नाम से आपका बैंक ड्राफ्ट बना देंगे। और फिर आप अपने डॉक्यूमेंट के साथ लगाकर उसको भेज सकते हैं। लगाकर कैसे भेजना है और फॉर्म को कैसे भरना है वो मैं आपको नीचे बताऊँगा। आपको टू सेल्फ अटेस्टेड आपके पासपोर्ट साइज फ़ोटो होनी चाहिए, जो कि आपके फॉर्म पर लगने वाले हैं। दो फॉर्म होंगे ऊपर नीचे, पहला जो ऊपर बनेंगे उसके कॉर्नर में लगेगा और दूसरा उसके एडमिट कार्ड पर, जो कि मैं आपको वीडियो में नीचे बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, दो सेल्फ अटेस्टेड फ़ोटो होंगे जो आपको फ़ोटोग्राफ्स के साथ डॉक्यूमेंट से अलग भेजने होंगे, और जिसमें आपके पास two self address two self address आपके पास पोस्ट, पोस्टल स्टाम्प होने चाहिए, यानी कि जिन पर आपका एड्रेस लिखा होगा और उन पर सत्ताईस सत्ताईस रुपये के डाक टिकट लगे होने चाहिए और उनके साथ आपके दो फ़ोटो होने चाहिए, जो कि आप अपने फॉर्म के डॉक्यूमेंट्स के साथ लगाकर भेजेंगे। अगर आपको फॉर्म भरने में कोई भी परेशानी होती है तो मैं अपना नंबर कमेंट में दे दूंगा, आप मुझसे फ़ोन करके किसी भी वक्त पूछ सकते हैं। मिस कॉल कीजिए, मैं खुद कॉल कर लूँगा आपकी हेल्प के लिए। तो सत्ताईस रुपये के आप दो लिफाफों पर डाक टिकट लगाएंगे अलग अलग, सत्ताईस के एक पर, सत्ताईस के एक पर। और आपको जो अपना एप्लीकेशन सेंड है वो यहाँ पर करना पड़ेगा। Application for the post of the constable technical B S F motor transport workshop trade और 2018-19 के लिए ये एप्लीकेशन फॉर है जो अपनी पोस्ट पर आपको भरना होगा। फ्रेंड्स, आपको थोड़ा सा मैं चेकलिस्ट के बारे में बताता हूँ जो सिंपल इंस्ट्रक्शन है। तो सबसे पहले आप केयरफुली सुने, जो आपका एडमिट कार्ड हो कम्प्लीटली वो फील्ड होना चाहिए आपके द्वारा, ड्यूली सिग्नेचर के द्वारा, यानी कि आपके सेल्फ अटेस्टेड भी है वो होना चाहिए। और टू लेटेस्ट फ़ोटो जो कि मैं आपको वीडियो में बता चुका हूँ पहले ही। उसके बाद आपका सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट के साथ या पोस्ट ऑर्डर के साथ आपकी फ़ीस होगी। सेल्फ अटेस्टेड आपके डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए सारे के सारे। सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपके पास मैट्रिकुलेशन लिविंग सर्टिफिकेट आदि की होनी ज़रूरी है। सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ आपकी वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की होनी चाहिए और दो आपके पास स्टाम्पेड वर्क होने चाहिए कागज़ के लिफाफे जिन पर सत्ताईस सत्ताईस रुपये के आपके डाक टिकट चिपके होने चाहिए। एप्लीकेशन जो एडमिट कार्ड होगा duly filled signature by candidate के द्वारा होना चाहिए, यानी कि किसी भी गवर्नमेंट डॉक्टर, टीचर, वकील के द्वारा आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो वेरिफिकेटेड होने ज़रूरी है और आपके सेल्फ भी होने ज़रूरी है। तो चलिए मैं फॉर्म को अब बताता हूँ आपको फॉर्म कैसे भरना है। तो चलिए फ्रेंड्स आप केयरफुली सुने। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि फील्ड बाय ऑफिसर, यानी कि जहाँ पर आपका फॉर्म जाएगा वो खुद ब खुद आपको इस पर रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे, आपको नहीं भरना है। रोल नंबर भी आपका वो ही डालेंगे। जो कैंडिडेट के भरने का होता है तो सबसे पहले आपको जो कॉर्नर दिखाई दे रहा है उसमें आपको इतने साइज़ का जो फ़ोटो है आपको उस पर लगाना पड़ेगा। वो फ़ोटो आपका सेल्फ अटेस्टेड भी होना चाहिए और किसी डॉक्टर या वकील या गवर्नमेंट सर्वेंट के द्वारा अटेस्टेड होना चाहिए। पोस्ट फॉर अप्लाइड, यानी कि आप किस पोस्ट के लिए अपने फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, turner, machinist, fitter, vehicle mech आदि के लिए, तो वो आप यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर फुल नेम, कैपिटल लेटर्स में आपका फुल नेम होना चाहिए, रेड सॉरी ब्लैक पेन या ब्लू पेन के द्वारा, तो आप अपना फुल नेम डालेंगे। उसके बाद कैंडिडेट का नाम डालना पड़ेगा, फादर्स नेम, कैपिटल लेटर्स में आप अपने फादर्स का नेम डालेंगे। परमानेंट एड्रेस जो कि आप जहाँ पर रहते हैं उसका permanent address with pin code, तब अपना नंबर डालेंगे। उसके बाद आपका पर्सनल नंबर जो कि आप पर्सनल नंबर मोबाइल नंबर चलाते हैं वो नंबर यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद अगर आपके पास आपकी मेल आईडी है, अगर है तो ठीक और नहीं है तो आप नो कर देंगे। फिर कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस, यानी कि जो परमानेंट एड्रेस होता है, जो कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है वो एक ही होता है। अगर आप एक ही जगह पर रहते हो तो अपना जहाँ पर आप परमानेंट एड्रेस डालोगे कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस भी वहीं का डाल दोगे। यदि आप घर से बाहर कहीं रहते हैं तो परमानेंट एड्रेस घर का होगा, जो कॉरस्पॉन्डेंस में जहाँ आप रह रहे हैं, जैसे कुछ कैंडिडेट जॉब करते हुए होते हैं तो अपने वहाँ का डाल देंगे। नेशनैलिटी आपकी इंडियन होगी, केवल और केवल इंडियन अप्लाई कर सकते हैं। आपको अपना दस अंकों या सोलह अंकों का जो भी आधार कार्ड नंबर होता होगा वो फिल करना पड़ेगा। रिलीजन, आपका धर्म क्या है, अल्पसंख्यक यानी कि मुसलमान, हिंदू जो भी होगा वो आपको यहाँ पर भरना पड़ेगा। उसके बाद आपकी category general, OBC, SC, ST जो भी आपकी कैटेगरी होगी वो आप यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद नौवे जो कॉलम होगा, नौवे कॉलम में आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपकी अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी, जैसे कि टेंथ, ट्वेल्थ, आईटीआई, तीनों डाल दो एक एक करके।
डिटेल्स फॉर एग्जामिनेशन, उसके बारे में नेम ऑफ स्कूल, यानी कि आपने किस बोर्ड से अपने अपनी जो अपने ऊपर अपनी क्वालिफिकेशन दी उसके भी नीचे लिखना पड़ेगा। जैसे टेंथ क्लास आपने, आपके स्कूल का नाम क्या था, उसके बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम क्या था, आपका जो एग्जामिनेशन पासिंग ईयर था वो डालना पड़ेगा, डिवीज़न किस डिवीज़न तो आप पास हुए, और परसेंटेज ऑफ मार्क कितने परसेंट आपके मार्क्स आए। उसके बाद अपना बारहवीं का, उसके बाद आपका आईटीआई का। आईटीआई का बहुत ज़रूरी है। एक्सपीरियंस, यानी कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो डाल देंगे और नहीं है तो नहीं, लेकिन आईटीआई का डिप्लोमा आपके पास ज़रूर होना चाहिए, एनएसी और एनटीसी दोनों, यानी कि अप्रेंटिस भी और आईटीआई भी, या फिर तीन इयर्स का आपके पास केवल और केवल तीन इयर्स का एक्सपीरियंस हो तो तब भी आप अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद रेजिन रैंक हेल्ड, यानी कि डिसेजन रैंक हेल्ड, इससे आपको कोई रिलेशन नहीं है, आप इसको नहीं भरेंगे, बारहवें कॉलम को बिल्कुल नहीं भरेंगे। विजिबल इंट्रक्शन मार्क्स, इसको भी आप नहीं भरेंगे, केवल और केवल अगर एक्सपीरियंस जिसके पास होगा केवल वही भरेंगे और नहीं भरेंगे। ठीक है दोस्तों, अब नीचे चलते हैं। उसके बाद आएगा आपका date of birth according to citizen charge के द्वारा इन फिगर्स, यानी कि आपको फिगर्स में अपना यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ भरना पड़ेगा, फिर वर्ड, फिर शब्दों में आपको अपना भरना पड़ेगा, पहले अंकों में फिर शब्दों में। उसके बाद आपका एज ऑन लास्ट रिप्रेजेंट, यानी कि जो फॉर्म की लास्ट डेट होगी वहाँ से एज ऑन करके आपको अपनी जो डेज, मंथ और ईयर्स कंप्लीटली निकालने होंगे और तब अपने एज ऑन में यहाँ पर भरनी होगी डेट ऑफ मंथ, यानी कि आप कितने दिन, कितने मंथ और कितने ईयर्स के हो चुके हो इस फॉर्म की लास्ट डेट तक। उसके बाद आपका सेक्स, यानी कि आप मेल हो या फिर फीमेल हो। उसके बाद material status, oh sorry material status, इसमें आपको कुछ नहीं भरना है। ओके दोस्तों, did you mean achieve the application sports, यानी कि अगर आप स्पोर्ट्स में कोई ख्याति अलग से डिप्लोमा रखते हैं तो वो यहाँ पर है तो ठीक और नहीं तो नो। उसके बाद self if you are employ, यानी अगर आपने अपने एम्प्लॉयड एक्सचेंज में अपना रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है, अगर है तो यहाँ पर लिख दो और नहीं है तो नो कर देना है। अगर है तो उसका डिपार्टमेंट नेम, डिसीजन होल्ड वगैरह आपको सभी कुछ लिखना पड़ेगा, इससे अच्छा है मत लिखिए। उसके बाद आप नीचे आता है डिक्लेरेशन, डिटेल्स ऑफ फीस, यानी कि थोड़ा सा बता दूं उन्नीसवें कॉलम में डिटेल्स ऑफ फीस, यानी कि डिटेल्स ऑफ फीस का मतलब क्या होता है, आप यहाँ पर लिखेंगे सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट होगा आपका, जो आपने पे टेबल एस बाई के हिसाब से कराया होगा, डेट विद डेट, यानी कि किस डेट में आपने उसे बनवाया और किस डेट में वो जाएगा वो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा। तो अब नीचे चलते हैं थोड़ा डिक्लेरेशन के बारे में। उसके बाद जैसे आप फ्रेंड्स नीचे आएंगे तो आपको अपना प्लेस लिखना पड़ेगा जहाँ पर आप रहते हैं और डेट डालनी पड़ेगी जब आप अपने फॉर्म को सेंड कर रहे हैं, वो डेट डाल देंगे। लेफ्ट थंब इंप्रेशन, किसी भी नोट पैड के द्वारा जो नीले रंग का होगा आप अपने लेफ्ट थंब इंप्रेशन का यहाँ पर निशान लगाएंगे। उसके बाद इधर आएंगे तो सिग्नेचर ऑफ the applicant, आपके अपने सिग्नेचर यहाँ पर होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, सर्टिफिकेट, अब थोड़ा सा नोट के बारे में जो आपको बताता हूँ, हालांकि इसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है। सर्टिफिकेट द शी, यानी कि एक जो नोट होता है सभी अपना अपना नोट हर भर्ती वाले लिखवाते हैं, जैसे सर्टिफिकेट that the Shri जो आपका नाम होगा होल्ड ऑन पर जो लिखा जाएगा, आप अपना यहाँ पर डालकर उसको भरेंगे। उसके नीचे जब आएंगे तो प्लेस और date, signature of the head officer cell, यहाँ पर आपको हेड ऑफिसर के सेल के सिग्नेचर होंगे, आपके नहीं, आपके अपना प्लेस और डेट लिखेंगे। उसके बाद आप फिर नीचे आएंगे, ये आपका आ चुका है एडमिट कार्ड का एक परफॉर्मा, जिसमें आपका एडमिट कार्ड वहाँ से आएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर वो खुद भरेंगे ऑफिसर आई, और जो रोल नंबर होगा उसको भी ऑफिसर लाइन वाले खुद ही भरेंगे। जो आपका एडमिट कार्ड होगा वहाँ पर आपको फिर से एक फ़ोटो लगाना पड़ेगा, सेल्फ अटेस्टेड, गवर्नमेंट द्वारा अटेस्टेड, वो चलेगा। अपना नेम, फादर्स नेम, जैसे कि आपने ऊपर फॉर्म में फिलअप किया होगा, मेन मेन डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पर भरनी पड़ेगी। उसके बाद जब आप नीचे आएंगे सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, यानी कि आपको अपने सिग्नेचर यहाँ पर डालने पड़ेंगे। उसके बाद जब आठवें और नौवें कॉलम में आप आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर ऑफिसर यूज़ ओनली, इसको केवल ऑफिसर लोग ही वहाँ पर भरेंगे। उसके बाद आप इस नीचे आएंगे तो इसकी इंस्ट्रक्शन को पढ़ेंगे। This is the certificate that की मी, अपना नाम, son of the resident, village, state कहाँ से बिलोंग करते हैं, अपने डिटेल्स यहाँ पर लिखनी पड़ेगी। ये आपका कंफर्मेशन सर्टिफिकेट होगा। एक छोटा सा जो नीचे डिस्क्रिप्शन में आता है, सभी भर्तियों में आता है, आपको पता होगा। उसके बाद आप यहाँ पर डेट डालेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर उसके बाद कुछ नहीं करेंगे। फिर दो नीचे नोट है उसे पढ़ सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले ही बताया था कि फॉर्म को भरने के लिए केवल नीले और काले बॉल पॉइंट पेन का आप प्रयोग करेंगे। फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, आपके जो एप्लीकेशन का लिंक होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर जो कि व्हाट्सअप वाला होगा आपको अंदर डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ एक बार मुझे मिस कॉल करें, मैं खुद कॉल करूँगा, लेकिन प्लीज़ आप अपने फॉर्म को गलत मत भरिएगा। आप मुझसे पूछ ले, मैं आपको खुद ब खुद बता दूंगा। एक बार फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर वीडियो अच्छा लगा हो और आपके काम का हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। Thank you दोस्तों, welcome, जय हिंद, जय भारत।